Welcome back everyone. इस एपिसोड में हम लोग बात करेंगे JTEKT India Limited के बिजनेस के बारे में एंड इस कंपनी के क्वार्टर थ्री रिजल्ट्स के बारे में। देखिए, कंपनी का जो यहाँ पे बिजनेस है वो है यहाँ पे स्टीयरिंग का। स्टीयरिंग के अंदर भी यहाँ पे जो पावर स्टीयरिंग हो गया, हाइड्रोलिक स्टीयरिंग हो गया एंड मल्टीपल चीजें हैं जो आपके स्क्रीन पे आ रही होंगी। साथ ही में इनका जो दो अदर कंपोनेंट्स है वो है बेयरिंग्स का एंड मशीन टूल्स का। इनके अगर हम लोग यहाँ पे क्लाइंटेल की बात करें तो बड़े नाम जैसे कि यहाँ पे टाटा मोटर्स, मारुति सुजुकी आपको देखने को मिलेंगे एंड बाकी के नाम भी आपके स्क्रीन पे आ रहे होंगे। देखिए, कंपनी का जो प्राइमरी बिजनेस है वो है बी टू बी, because ये डायरेक्ट कंपनीज को सप्लाई करते हैं, जो ओरिजिनल मैन्युफैक्चरर्स हैं उनको ये लोग जो है प्रोडक्ट्स को सप्लाई करते हैं। तो एक चीज़ इसके अंदर ये रहती है कि मार्जिन्स बहुत ज़्यादा एंजॉय नहीं करती है कंपनी, तो वो एक इंपॉर्टेंट चीज़ यहाँ पे आपको समझनी है। बट अल्टीमेटली मार्केट जो है बहुत बढ़िया है, because यहाँ पे इंडिया के अंदर ये जैसे जैसे पर्सनल डिस्पोजेबल इनकम बढ़ेगा तो आप देखेंगे कि ऑटोमोबाइल के अंदर सेल्स पुश हमें देखने को मिलेगा, जो कि आज हमें देखने को मिल भी रहा है, बट ये और तेजी से हमें बढ़ता हुआ नजर आ सकता है, specially after the rate cuts. तो कहीं ना कहीं ये जो इंडस्ट्री है काफी तेजी से ग्रो कर रही है एंड बाकी जितनी भी ये कंपनीज हैं जो इन कंपनीज को प्रोडक्ट सप्लाई करते हैं तो उनकी ग्रोथ भी हमें यहाँ पे देखने को मिली मिलेगी ही। इनका मेजर बिजनेस जो है यहाँ पे इंडिया से ही ड्राइव होता है, which is 96% of the revenue. देखिए, इंडिया के अंदर अगर हम लोग वैसे भी देखें तो कार जो है ना एक एस्पिरेशन से ज़्यादा एक नीड है। अगर आज आप देखेंगे हर किसी का एक सपना होता है कि यहाँ पे कम से कम एक अपनी गाड़ी और एक अपना मकान तो हो ही। एंड गाड़ी जो है एक जना जो है वो कंपैरेटिवली जल्दी ले लेते हैं as compare to buying a home. तो मुझे लगता है कि वो बहुत मेजर एडवांटेज है जो यहाँ पे आपको कंसिडर करना चाहिए। एनीवेज, यहाँ पे क्वार्टर थ्री रिजल्ट्स की बात करें तो सेल्स के अंदर हमें एक अच्छी ग्रोथ देखने को मिली, मार्जिन हम लोग के एक स्टैंडर्ड डिविएशन के अंदर ही रहा। एंड साथ ही में हमने ये जो थर्ड कॉलम डाला आप देख सकते हैं उसमें रेलेवेंट टर्म्स के अंदर कितनी सेल्स ग्रोथ देखने को मिली हमें ईयर ऑन ईयर बेसिस पर। नेट प्रॉफिट की बात करें तो वो 15 करोड़ से बढ़ के 24 करोड़ तक जाता हुआ नजर आया है हमें, जिसका प्राइमरी रीजन यहाँ पर sales growth and higher operating profit margin ही है। एनुअल लेवल पे सेल्स ग्रोथ की बात करें तो अप अंटिल 2016 एक स्टैटिक नंबर के सेल्स थे, उसके बाद कंपनी ने पिवट किया 2016 से 2019 तक एक अच्छा फेज रहा कंपनी के लिए। 2020-21 में ऑब्वियसली कोविड की वजह से डिप देखने को मिला था, बट वापस कंपनी ने अपने ट्रैक को कंटिन्यू किया। देखते हैं बाकी आने वाले क्वार्टर्स का रिजल्ट किस तरीके से रहता है। अब आपके स्क्रीन पे इस कंपनी का updated dividend record and share holding pattern भी आ रहा होगा। हमने सोचा इन डेटा पॉइंट्स को आपके लिए ऐड किया जाए। With that said, I hope you guys enjoyed this episode. पसंद आया तो प्लीज लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करना and I will see you guys in the next one.